हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो यहाँ राधिका के पापा की स्टोरी, बाप रे बाप, पहली बीवी है कि हॉकस की तरह चिल्लाती है कैंसर पेशेंट होके भी, और बेटी को तो अब ब्रेन ट्यूमर हो गया, वो भी लास्ट स्टेज, ऊपर से आईएएस की पढ़ाई कर रही है। <coughs> बाप रे, मेरे को तो खांसी हो गया इन लोगों का ये सब देख देख के। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि ये चल क्या रहा है। ऊपर से राधिका के पापा, वाह वाह वाह, इनको तो अब अंकल बोले मेरे को शर्म आता है। इतने बेगैरत इंसान हैं जो बोल रहे हैं कि बच्चे तो मेरे बहुत सारे हैं, बीवियां मेरी बहुत सारी और फ्रेंड्स। ये राधिका की मम्मी कोई दूसरी बीवी नहीं है, ये तीसरी बीवी है। मतलब इनके अभी तक और दो गुल खिला चुके हैं, पहली ये, बीच में कोई और, और तीसरी राधिका की मम्मी। My God, मतलब ये सब कितना लोचा चल रहा है। इससे लिए अब मुझे पता चला कि राधिका के पापा राधिका की शादी एक बार इतने रिक्वेस्ट समर की मम्मी के करने से क्यों समर से करवा दिए, दस बार क्यों नहीं सोचे अपनी बेटी की शादी समर से करवाने के लिए, क्योंकि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो खुद इतने नीच गिरे हुए इंसान हैं कि उनकी बेटी की शादी समर से हो या किसी और से हो, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। यहाँ पे राधिका की मम्मी रेडी नहीं थी राधिका की शादी कराने के लिए, पर राधिका के पापा समर की मम्मी के रिक्वेस्ट करने में झट से रेडी हो गए कि मेरी बेटी की जहाँ शादी जहाँ खुशी, मेरी वहाँ खुशी। इतनी खुशी कि एक बिना डिवोर्स लिए एक समर से एक लड़के जो बिना डिवोर्स लिया हुआ है उससे शादी उन्होंने करवा दिया। वाह भाई वाह, अब पता चला मेन रीज़न, क्योंकि उनको इतना प्यार राधिका से है ही नहीं, क्योंकि वो राधिका को बोल रहे मेरी एक गलती थी, मेरा एक थोड़ा सा एक अच्छा सफ़र था जिस अच्छी सपने की एक ये पैदाइश है राधिका। ये कोई बात होती है? कोई पापा अपने बच्चे के लिए ये चीज़ बोल सकता है? मैं तो हैरान होती हूँ ऐसे ऐसे पापा, ऐसे ऐसे पिता को देख के कि कोई अपने बच्चे के लिए ऐसा बात भी बोल सकता है कि गुड़िया तुम ही मेरी पहली बेटी हो, तुम ही मेरी इकलौती बेटी हो। राधिका, राधिका कौन है आपकी? मैं राधिका के पापा से पूछना चाहती हूँ, आपकी वो कौन है? आप तो इतने दिन मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा किडनैप हो गया है, मेरे बच्चे को क्या हो गया है, मैं छोड़ूंगा नहीं समर को, अंकित को नहीं छोड़ूंगा, तो ये सब क्या था? हे भगवान, सच में आप बहुत बड़े, बहुत बड़े कैरेक्टरलेस इंसान हो आप, बहुत बड़े। आपको तो अंकल भी मुझे बोलने में बहुत शर्म आता है। मैं बहुत घटिया, आप इतने इंसान हो ना, आप इतने घटिया इंसान हो राधिका के पापा कि सच में राज चोपड़ा, आपको तो मैं राज चोपड़ा ही बोलूँगी। अंकल बोलने का भी आप ये जो है ना, ये रिस्पेक्ट भी आप खो दिए हो। गंदे से गंदे, मतलब नाली के कीड़े हो आप, मैं तो ये आप बोलूँगी आपको, छी गंदे इंसान, छी। बस फ्रेंड्स यही बोलना था। इतना मुझे गुस्सा आया राधिका के पापा को देख के, मैं तो सोच रही हूँ हाय हाय, मतलब ऐसे भी इंसान होते हैं, ऐसे पिता होते हैं जो अपनी बेटी को मतलब एक भूल, एक सपना, क्या क्या बोल के राधिका को एड्रेस कर रहे हैं, और यहाँ पे ये इस लड़की को अपनी बेटी तो बोल रहे हैं क्योंकि बेटी है ही, मगर ये लोग इसको अपनाने से ही इनकार कर रहे हैं। और सबसे बेस्ट बात मेरे को प्रकाश भाई का ये लगा कि उन्होंने जो ये एडवाइस दिया ना राधिका के पापा की पहली वाइफ को कि आप लोग ये दिल्ली शहर छोड़ के चले जाओ, बहुत ही बढ़िया एडवाइस थी प्रकाश भाई, आपकी ये एडवाइस से मैं भी सहमत हूँ। सच में आप लोगों को ये शहर छोड़ के चला जाना चाहिए, तभी ये इंसान से आप लोग को मुक्ति मिलेगी।
बस मैं इतना ही बोलना चाहती थी। जिसको मेरा आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।